हरे कृष्णा, राधे राधे। आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और second grade हिंदी से जुड़े विद्यार्थियों के एक पाठ्यक्रम में आरपीएससी ने जो परिवर्तन किया है, उस परिवर्तन में कुछ नए टॉपिक ऐड किए गए। उन्हीं में एक टॉपिक आता है आपके हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, उसकी बोलियाँ और देवनागरी लिपि। तो मेरे इस चैनल पर हिंदी भाषा का उद्भव और विकास करवा दिया गया है और आज उसी का दूसरा पार्ट है, यानी आज हम हिंदी की बोलियाँ करने वाले हैं। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. Hindi से जुड़े हुए सभी विद्यार्थियों का मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर हिंदी से रिलेटेड सारे टॉपिक्स की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें हिंदी साहित्य का इतिहास मैं करवा चुकी हूँ, काव्य शास्त्र करवा चुकी हूँ और जिन नोट्स को पढ़कर, जिन नोट्स से मैंने व्याख्याता की एक सीट हासिल की थी, उन्हीं नोट्स को विद्यार्थियों तक पहुँचाने की एक पहल की थी और मैंने एक टेलीग्राम चैनल बनाया जिसका नाम है हिंदी के रंग कविता तोतला के संग। आप वहाँ जाकर जुड़ जाइए और जितना मैं यहाँ पढ़ा चुकी हूँ वो सारा का सारा मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ फॉर्म में सेंड किया है, वहाँ से आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों के ये कमेंट आए कि मैम आपके जो नोट्स हैं जिनको पढ़कर आपने व्याख्याता की एक सीट ली, अगर उनका कोई चार्ज भी है तो हम करने को तैयार हैं, उसका कोई भी चार्ज नहीं है। मैंने निःशुल्क ये स्टार्ट किया था सभी विद्यार्थियों के लिए। आप यहाँ भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जितना भी नया पाठ्यक्रम अभी first grade और second grade के विद्यार्थियों के लिए आरपीएससी ने डाला है वो सारा का सारा नया हम इस चैनल के माध्यम से पढ़ेंगे और उसके बाद जो यहाँ पढ़ाया जाएगा उसको पीडीएफ फॉर्म में मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर भेज दूँगी, वहाँ से आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। मेरे इस कोर्स का कोई पे नहीं करना है आपको, एक पैसा भी नहीं देना है, बस आप मन से जुड़िए, मन से पढ़िए और अपनी एक सीट सुनिश्चित कीजिए। और एक टॉपिक मैं करवा चुकी हूँ, अगर आप पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, हिंदी भाषा का उद्भव और विकास मैंने पढ़ा दिया है, नोट्स कैसे बनाते हैं, एग्ज़ाम में प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, आरपीएससी के प्रश्न पूछने का तरीका क्या है, वो सब कुछ मैं हर वीडियो में बताती जाती हूँ जहाँ जहाँ मैं पढ़ाती हूँ। आज उसी का दूसरा पार्ट है। अब हम पढ़ेंगे हिंदी की बोलियाँ, लेकिन उससे पहले जो हमने पहला पार्ट पढ़ा था उसी पहले पार्ट में आ, हमने देखा था कि लास्ट लाइन छूट रही है, विकास की दिशा में तीव्र गति, है ना, वहाँ तक छूट गया था। तो उससे आगे का हम पढ़ेंगे कि परिवर्तन लाने की ज़रूरत है। आप जब उस पीडीएफ को देखेंगे और फिर ये मैं पीडीएफ सेंड करूँगी, आप समझ जाएंगे कि ये वहीं का छूटा हुआ है।
उसे न केवल राष्ट्रभाषा, राजभाषा और संपर्क भाषा के रूप में सशक्त होना है, बल्कि आधुनिक हिंदी भाषी व्यक्ति के भाषा विकास को विश्व की किसी भी विकसित भाषा के व्यक्तित्व की तुलना में खड़ा करना है। भाषा मनुष्य की चेतना के विकास की सहगामिनी होती है। लिख लीजिए, पिछले वीडियो में मैंने जहाँ पर पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट थे, लिखवाए भी थे, बाद में ये कह दिया कि आप लिख लीजिए, पर स्टूडेंट्स के कमेंट्स थे कि मैम आप खुद ही बता दीजिए, तो मैं आपको बताते हुए चलूँगी कहाँ कहाँ लिखना है, इस लाइन को आप लिख लीजिए। आधुनिक व्यक्ति की चेतना का अपेक्षित विकास हिंदी कर सके, यही उसकी क्या है, मूलभूत चुनौती है। अब हम पढ़ते हैं हिंदी की बोलियाँ, जो कि इसी में दूसरा टॉपिक है हमारा। भाषा और बोली में मुख्य अंतर संप्रेषणगत भिन्नता समानता को लेकर होता है। लिख लीजिए इसे। एक भाषा और दूसरी भाषा के बीच संरचनागत अंतर इतना अधिक होता है कि उनके बोलने वाले एक दूसरे को प्राय समझ नहीं पाते, किंतु एक भाषा के अंतर्गत जो संरचनागत भिन्नताएं होती है वे इतनी अधिक नहीं होती कि परस्पर संप्रेषण बिल्कुल ही ना हो सके। संप्रेषण यानी एक्सप्रेस करना, है ना। इस प्रकार शब्दावली और संरचनागत समानताओं के आधार पर अनेक बोलियों का एक संकुल भाषा कहलाता है। प्रत्येक भाषा में उसकी किसी एक बोली से उसका एक मानक रूप विकसित हो जाता है, जो साहित्य, प्रशासन, शिक्षा आदि में आम व्यवहार के रूप में अपना लिया जाता है। हिंदी भी शब्दावली और संरचनागत समानताओं के आधार पर भारत की अन्य भाषाओं पंजाबी, गुजराती, मराठी, बंगाली आदि भाषाओं से भिन्न एक स्वतंत्र भाषा है, किंतु यह हिंदी प्रदेश की विविध बोलियों का एक संकुल भी है। चीनी और अंग्रेजी के बाद दुनिया में सबसे अधिक बोली जाने वाली जो भाषा है वो हिंदी है। यहाँ पर ये लाइन लिख लीजिए, हिंदी हमारे किस आ, कौन से स्थान पर आ रही है? तीसरे पर, यानी पहली चीनी, दूसरी अंग्रेजी और उसके बाद दुनिया में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा जो है वो हमारी हिंदी भाषा है। इसकी पांच उपभाषाएं हैं, इसे भी आपको लिखना है। वैसे पिछले वीडियो में मैं पांचों उपभाषाएं और ये पूरा उसके अंदर क्या क्या है हमने पूरा एक मानचित्र की सहायता से देखा था, एक सारणी हमने बनाई थी। फिर से दोबारा हम उसे हाईलाइट करके पढ़ेंगे, क्योंकि मेन हमारी जो बोलियां हैं, हमारी जो भाषा है वो यही है और यहीं से प्रश्न बनेगा। कौन कौन सी है पांच? पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और बिहारी। अब आप ये वाला डायग्राम पूरा एज इट इज़ अपनी नोटबुक में बना लें।
ये जैसा इसमें है वैसा का वैसा, ताकि आपको याद करने में ज़्यादा दिक्कत ना होगी। पिछला मानचित्र यानी पिछले वीडियो में एक लंबा चौड़ा था जिसमें विश्व के सारे भाषा परिवार थे, उसके अंदर हमारी भारोपीय भाषा थी, फिर सतम के अंतुम थी, फिर सतम में भी हमारी भारतीय ईरानी, फिर भारतीय ईरानी इसमें हमारी ये सभी हिंदी और ये सब आई थी। वहाँ पे अगर आपको कुछ दिक्कत आई है, नहीं समझ आया, तो फिर आप ऐसा करें इसको तो उतार ही लें, क्योंकि हमारे जो प्रश्न बनेंगे वो यहीं से बनेंगे। मैन पांच भाषाएं हैं, कौन कौन सी है पहले वो देखेंगे। पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, बिहारी। ठीक है, अब आपको ये भी याद रखना है, पांच के नाम तो आपको याद रखने ही है इन पांचों के। अब ये पांच क्या है, उपभाषाएं, आपको ये भी पता होना चाहिए उपभाषाएं। अब आपको इन पांचों के अंदर इसकी जो जो बोलियां हैं ये आपको याद रखनी ही रखनी है, और आप चाहें तो इन्हें क्रम से भी याद कर लें, ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, ये जो मैं आपको बताती हूँ आप एक एक पॉइंट को बहुत गहराई से नोट कीजिए, क्योंकि मैं वही चीज़ें यहाँ बोलती हूँ जो परीक्षा के दौरान आपको वहाँ देखने को मिलेगी, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होगी। पश्चिमी हिंदी में कौन कौन सी आएगी? खड़ी बोली, ब्रज, बांगरू, बुंदेली, कन्नौजी। पूर्वी हिंदी में आएगी अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। राजस्थानी में आएगी मारवाड़ी, मेवाड़ी, ढूंढाड़ी, हाड़ौती, मेवाती, बागड़ी, मालवी। पहाड़ी में आएगी गढ़वाली, कुमायूनी, पश्चिमी पहाड़ी। और बिहारी की आएगी भोजपुरी, मैथिली, मगही। ठीक है, या फिर आप ऐसे भी याद कर सकते हैं मैथिली, मगही, भोजपुरी। क्रम ना भी याद हो कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा, पर ये याद होना बहुत ज़रूरी है। उसमें भी मैं बता दूं परीक्षा में क्या पूछा जाएगा, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी, ये आपके तीनों बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। जिसमें अक्सर पूछा जाएगा मगही किससे निकली है, तो आपको बताना है बिहारी से। अवधी कहाँ से निकली है, पूर्वी हिंदी से। बांगरू कहाँ से निकली है, पश्चिमी हिंदी से। इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं कि हम ये जो बोलियां हैं इनका अब विवरण है, यानी ऊपर जो हमने चार्ट देखा उसी को डिटेल में पढ़ना है। सबसे पहले हम खड़ी बोली को पढ़ेंगे। लिख लीजिए यहाँ पर, खड़ी बोली के कई नाम हैं, हिंदुस्तानी, कौरवी, सर हिंदी और खड़ी बोली। यानी अगर इस परीक्षा में आ जाए कौरवी तो भी खड़ी बोली, सर हिंदी तो भी खड़ी बोली, और खड़ी बोली का नाम तो ऑलरेडी खड़ी बोली है ही है।
ब्रज भाषा की तुलना में यह बोली खड़ी खड़ी लगती है, संभवतः इसीलिए इसे क्या कहा गया? खड़ी बोली कहा गया। और इसका विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट पिछले वीडियो में मैं शौरसेनी अपभ्रंश के बारे में पूरा बता चुकी हूँ। यहाँ से ये पश्चिमी हिंदी इधर से निकली है तो शौरसेनी अपभ्रंश से, और उसके बाद ही इसमें से ये पांचों बोलियाँ निकली, ये आपको पता होना चाहिए। संभवतः इसीलिए इसे खड़ी बोली कहा गया, ये हो गया। अब शौरसेनी अपभ्रंश से इसका विकास हुआ और नामकरण लल्लू जी लाल मिश्र ने 1803 में प्रेम सागर की भूमिका में किया। लल्लू लाल और सदल मिश्र, इन दोनों को हम पढ़ चुके हैं। आधुनिक जो गद्य साहित्य है, जो हमने हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा है, जिसमें आधुनिक काल के अंदर हम लल्लू लाल और सदल मिश्र लेखक द्वय को हम पढ़ चुके हैं। लेखक द्वय भी अलग थे, शिव शिव प्रसाद सितारे हिंद और लक्ष्मण सिंह, और ये लल्लू लाल और सदल मिश्र। तो आपने अगर ढंग से मुझसे साहित्य पढ़ा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि लल्लू लाल और सदल मिश्र का संबंध किस कॉलेज से था, ये आप मुझे बताएंगे। ये लिख लीजिएगा, इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा कि इन्होंने प्रेम सागर की भूमिका में किया। दिल्ली के उत्तर पूर्व से लेकर हिमालय की तराई तक।